तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Transformer के बारे में। Transformer जो है उसका क्या क्या parts बाहर से दिखता है, चलिए देखते हैं इसमें वीडियो में। तो आपको पहले Transformer में इस तरह का डब्बा दिखाई देगा जिसको जंक्शन बॉक्स को बोलते हैं। तो ये जो बड़ा वाला रहता है एच बी बोलते हैं, लिखा हुआ रहता है। तो ये हो गया हमारा इनपुट केबल, जो इनपुट पावर आके इसी जेबी में लगता है, जिसमें इलेवन के बी या थर्टी थ्री के बी जो हायर वोल्टेज है ये उसमें लगता है। उसके अंदर प्राइमरी वाइंडिंग से इसी में से जाता है। तो इसके ऊपर में आप देख सकते हैं इस तरह का दिखता है ये जो Transformer रहता है। तो उसका अंदर जो ऑयल रहता है गर्म होके इसी रेडिएटर के थ्रू वो मूव करता है, मतलब ऊपर से नीचे ऊपर से नीचे ऐसे कंटिन्यू मूव करता है, तो रेडिएटर से ठंडा हो जाता है वो। तो उसके बाद यहाँ पे टैप चेंजर लगा हुआ रहता है, जिसमें वोल्टेज अगर कम ज़्यादा करना है आउटपुट वोल्टेज में तो आप इनपुट प्राइमरी वाइंडिंग का कम ज़्यादा करते हैं। यहाँ पे रेडिएटर का जो ऑयल जाता है उसके लिए वाल्व भी लगा हुआ है। जब आपको रेडिएटर चेंज करना पड़ता है तो ये वाल्व को ऑफ करना पड़ता है, नहीं तो ऑयल सब निकल जाएगा। तो यहाँ पे वाल्व ओपन क्लोज करने के लिए दिया हुआ है, उसका सिंबल आरो मार्क भी दिया हुआ है, किस तरह खुलेगा दिखेगा आपको। तो उसके बाद आप देख सकते हैं ये जो रेडिएटर है उसके अंदर मतलब बबुल जैसा रहता है, मतलब उसके अंदर गैप है, उसके अंदर में ऑयल फ्लो करता है, तो हवा लग के वो ऑयल ठंडा हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक नेम प्लेट दिया हुआ है। नेम प्लेट में बहुत सारे चीज़ लिखा हुआ है, जिसका वाइंडिंग कैसा है, उसका टैप चेंजिंग पोजीशन किस तरह पे रहेगा, तो वोल्टेज कितना होगा, वो सब चीज़ भी यहाँ पे लिखा हुआ है। उसका प्राइमरी वाइंडिंग का वोल्टेज, प्राइमरी का करंट, सेकेंडरी वाइंडिंग का वोल्टेज, करंट, सब डाटा इसमें जो नेम प्लेट डाटा बोलते हैं ये है उसका नेम प्लेट डाटा। Transformer का भी नेम प्लेट रहता है। तो ये हो गया टैप चेंजिंग पोजीशन भी आप देख सकते हैं थ्री फोर टू ऐसे करके लिखा हुआ है। तो इसको जब पावर ऑफ में ही घुमाना है, क्योंकि ये ऑफलाइन टैप चेंजर है। ऑनलाइन वाला में से उसमें मोटराइज रहता है। तो ये जो मैनुअल वाला है ये सब ऑफलाइन वाला है, मतलब पावर बंद करके इसको घुमाएंगे तो पोजीशन यहाँ पे दिया हुआ है, जो पोजीशन में रखेंगे आपका कनेक्ट इसी तरह का होगा। और वोल्टेज आपको एच बी साइड आपको इतना वोल्टेज देंगे तो आपको आउटपुट वोल्टेज निकलेगा चार सौ पंद्रह। तो उसी हिसाब से टैप चेंजिंग को गर्मी के दिन में कम करना पड़ता है या फिर बढ़ाना पड़ता है, ठंडी के दिन में बढ़ाना पड़ता है, कम करना पड़ता है, तो इसी हिसाब से उसको चेंज किया जाता है। तो उसके ऊपर लगा हुआ है एक प्रेशर रिलीफ वाल्व, जिसको एक सेफ्टी डिवाइस के लिए मानते हैं, क्योंकि अंदर अगर कुछ भी एक्सप्लोजन वगैरह हुआ कि हीट होके ऑयल ज़्यादा बढ़ गया तो ऊपर ये उड़ जाएगा, तो ऑयल बाहर निकल जाएगा उसी से, तो वहाँ पे अलार्म आ जाएगा। तो यहाँ पे एक सेकेंडरी वाला एक जबी है जिसमें एल टी साइड बोल रहा है इसको, नहीं तो सेकेंडरी साइड भी बोलते हैं। यहाँ पे नीचे केबल लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ से Transformer का आउटपुट निकलता है। जैसे स्टार्टिंग में हम देखे थे प्राइमरी साइड, ये हो गया उसका सेकेंडरी साइड। तो सेकेंडरी साइड में हमारा जो लो वोल्टेज होके निकलता है हाई वोल्टेज से। तो ऊपर पी आर वी लगा हुआ है, पी आर वी से आपका अलार्म ट्रिपिंग, पी आर वी जो है अलार्म नहीं है, डायरेक्ट ट्रिपिंग है, वो ट्रिप करा जाता है Transformer को। अगर कभी ऐसा सिचुएशन हुआ तो प्रेशर अगर ज़्यादा हो गया तो प्रेशर रिलीफ वाल्व ओपन होकर Transformer को ट्रिप करा देता है, वोल्टेज इनकमिंग बंद कर देता है। मार्शलिंग बॉक्स यहाँ पे लगा हुआ है, जितने सारे वायर्स है सभी इसी के थ्रू जाता है हमारा पैनल को, एस टी पैनल को। तो उसके अंदर में W T I O T I लगा हुआ है। W T I O T I आप पता करके तो आपको वाइंडिंग टेम्परेचर इंडिकेटर और ऑयल टेम्परेचर इंडिकेटर दोनों लगता है। तो उसका सेटिंग भी अंदर है, कंट्रोल वायरिंग सारे जितने भी सेफ्टी डिवाइस लगा हुआ है तो सभी का वायर आके इसमें लगा रहता है। तो यहाँ पे ऊपर वाला ये है बकल्स रिले बोलते हैं इसको। अगर ऑयल में अगर कुछ गैस अगर फ्लो हो रहा है तो ये क्या करेगा, ऑयल इसी के अंदर में फ्लो हो जाता है ऊपर conservator tank को। अगर कुछ गैस अगर उसमें फ्लो करता है तो बकल्स रिले अलार्म देता है, उसके बाद ट्रिप करा देता है। तो उसके बाद breather लगता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं breather के नीचे में एक ऑयल कैप लगता है। और breather का काम ये है कि जो अंदर हवा जो जाना आना करता है वो उसमें से मॉइस्चर निकाल देता है, तो इसको बोलते हैं breather. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं conservator tank में एक घड़ी जैसा लगा हुआ है, तो इसको बोलते हैं ऑयल लेवल इंडिकेटर। तो यहाँ पे किसी किसी में एमओजी बोलते हैं, मैग्नेटिक ऑयल गेज बोलते हैं। तो इसमें से आप पता कर सकते हैं कि ऑयल आपका लेवल कितना है, ज़्यादा है कि कम है कि यहाँ पे। तो इसी तरह से Transformer का सारे parts आप देख सकते हैं इसी तरह से लगा हुआ रहता है। उसका मेंटेनेंस बीच बीच में करना पड़ता है। नॉर्मली छः महीने में एक बार उसको करते हैं। अगर कुछ भी कभी ट्रिप ट्रिप अगर होता है तो उसका ऑयल का फिल्ट्रेशन करके ऑयल को भी क्लीन किया जाता है, क्योंकि ऑयल में मॉइस्चर वगैरह रह जाता है कभी-कभी। तो सभी parts को अर्थिंग करना बहुत ज़रूरी है। जितने सारे मेटल parts है, आउटगोइंग बॉक्स, इनकमिंग बॉक्स, आपका बॉडी, सारे चीज़ जो जितना tank वगैरह लगा है ऊपर, conservator tank, मेन tank, सभी चीज़ों को आप देख सकते हैं यहाँ पे अर्थिंग लगा हुआ रखा हुआ है। क्योंकि अर्थिंग करने से सभी का अलग-अलग अर्थिंग, नॉर्मली एक Transformer में तीन चार अर्थिंग अलग-अलग अर्थिंग स्पीड लगा रहा रहता है, उसी में से सब Transformer का अलग-अलग अर्थिंग करते हैं। क्योंकि अगर कोई एक भी फेल हो गया तो दूसरे में अर्थिंग पास हो जाएगा। तो उसका न्यूट्रल अगर रहता है कभी-कभी किसी का तो न्यूट्रल को भी डायरेक्ट अर्थिंग करते हैं, नहीं तो एनजीआर के थ्रू भी अर्थिंग करते हैं, न्यूट्रल ग्राउंड रजिस्टर बोलते हैं उसको। तो इसी तरह से Transformer का सभी parts इसी तरह से दिखता है, इसी तरह से ये यूज होता है।